नमस्कार दोस्तों, मैं विजय तिवारी, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel the book society में, जहां हम आज की क्लास में subject code B H I C one zero five के Question paper को देखेंगे, जिससे हमें ये पता चल जाएगा कि पेपर में क्वेश्चन कैसे कैसे आते हैं और उस हिसाब से फिर हम अपनी तैयारी कर सकते हैं। पेपर दो यूनिट में होगा, एक यूनिट से आप दो क्वेश्चन दे सकते हैं और एक यूनिट से तीन। जैसे कि पहला क्वेश्चन है, चरित साहित्य क्या है, प्रारंभिक मध्ययुगीन काल के इतिहास के निर्माण में इसकी क्या भूमिका है। चैप्टर नंबर वन से क्वेश्चन है। राजपूतों के उदय पर एक लेख लिखिए, चैप्टर नंबर टू से क्वेश्चन है। चोल प्रशासन की प्रमुख विशेषताएं बताइए। चौथा जो क्वेश्चन है उसमें चार ऑप्शन है आपके पास, जिसमें से दो पर आप टिप्पणी करोगे। राष्ट्रकूट प्रशासन, कैवर्त विद्रोह, व्यापारिक श्रेणी, मंदिर वास्तुकला की नागर शैली। देखो, जब अभी चैप्टर की वीडियो अपलोड होंगी, अगर आप पूरी वीडियो नहीं सुनोगे ना तो इनमें से कोई भी क्वेश्चन नहीं होगा। हिस्ट्री एक टफ सब्जेक्ट है और इसमें कोई कहानी भी नहीं चलेगी, मोस्टली चीज़ें लाइन टू लाइन ही चलेंगी और उन्हें समझाया भी जाएगा। यूनिट टू में क्या सिंध के अरब आक्रमणों का सामाजिक प्रभाव पड़ा, यानी कि सिंध के जो अरब, सिंध पर जो अरब आक्रमण हुए उसका सामाजिक प्रभाव क्या पड़ा। और अगला क्वेश्चन है, प्रारंभिक मध्ययुगीन काल में भारतीय कृषि अर्थव्यवस्था की मुख्य विशेषताएं क्या थी, उनके बारे में बताइए। थोड़े से Question paper में मिसप्रिंट है, हमें समझने से मतलब है, आगे इंग्लिश मीडियम में दिया गया है तो ये ट्रांसलेशन में दिक्कत हो जाती है। साढ़े सात सौ से लेकर बारह सौ छः के बीच में व्यापार और वाणिज्य के विकास की समीक्षा कीजिए। और आठवां क्वेश्चन फिर से टिप्पणी का है, चार पॉइंट दिए गए हैं, दो पे से आप किसी भी टिप्पणी कर सकते हैं। इंग्लिश मीडियम वाले अपना Question paper यहाँ से देख सकते हैं। Question number one, two, three and four. अगले क्वेश्चन ये, और आठवां क्वेश्चन जो टिप्पणी वाला है। तो सभी वीडियो तो अपलोड नहीं हो पाएंगी क्योंकि इतने सारे चैप्टर हैं, सत्रह चैप्टर हैं लगभग। फिर भी कोशिश की जाएगी सात से आठ मेन मेन चैप्टर आपको अपलोड करके दिए जाएं। तो तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं आपसे चैप्टरों की वीडियो में।